typhoid fever, दोस्तों आपने ये नाम तो कई बार सुना होगा, आपके आसपास सुना होगा कि उसको टाइफाइड हो चुका है, टाइफाइड हो गया है। तो ये टाइफाइड बेसिकली होता क्या है, ये क्यों होता है, इसमें क्या-क्या साइन और symptom देखने को मिलते हैं, इसके होने के कारण क्या-क्या होते हैं और इसका इलाज कैसे हम कर सकते हैं, तो जानने के लिए बने रहिए वीडियो के एंड तक। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है जब्बार हुसैन और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel study with Husain. तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। टाइफाइड एक ऐसा फीवर होता है जो एक salmonella typhi नाम के बैक्टीरिया के बॉडी के अंदर एंटर करने की वजह से होता है। यह डेवलपिंग कंट्री में सबसे ज़्यादा बच्चों में मोस्ट कॉमनली देखने को मिलता है। ओके, तो टाइफाइड फीवर जो फैलता है ये एक कंटामिनेटेड फूड, कंटामिनेटेड वाटर या टाइफाइड फीवर के पेशेंट के कांटेक्ट में आने की वजह से फैलता है। टाइफाइड फीवर की वैक्सीन, वैक्सीन अवेलेबल है, ये उन लोगों के लगाई जाती है जो जहां पर टाइफाइड, टाइफाइड फीवर होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं या उन जगह पर वो ट्रैवल कर रहे होते हैं जहां पर टाइफाइड फीवर की होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। तो ये होता है टाइफाइड फीवर क्यों होता है, कैसे होता है। ये साल्मोनेला बैक्टीरिया के आपकी साल्मोनेला typhi नाम के बैक्टीरिया के आपकी बॉडी के अंदर एंटर करने के वजह से होता है और ये कंटामिनेटेड फूड यानी कि दूषित वाटर पीने से, दूषित खाना खाने से या टाइफाइड फीवर के पेशेंट के कांटेक्ट में आने की वजह से होता है। ओके, अगर इसका टाइम पे इलाज ना किया गया तो ये घातक आपके लिए हो सकता है। तो अब के इसके आगे हम बात करेंगे इसके symptom के बारे में कि इसके symptom क्या-क्या देखने को मिलते हैं। इसके symptom फर्स्ट वीक से लेकर थर्ड वीक तक चलते हैं। तो इसके फर्स्ट वीक में कौन-कौन से symptom आपको देखने को मिल सकते हैं। आपको headache हो सकता है, सबसे पहला होता है इसमें फीवर। फीवर हो सकता है लगभग आपको 104 से 105 फ़ारेनहाइट के बीच में आपको फीवर हो सकता है। headache हो सकता है, weakness बहुत ज़्यादा होगी, आपको थकावट बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगी इसमें, आपकी जो भूख है वो मर जाएगी यानी कि भूख आपको नहीं लगेगी, और आपका abdominal pain होगा, जो आपका एब्डोमिनल एरिया होता है यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा पेन होगा, diarrhoea या constipation भी हो सकता है। तो ये फर्स्ट वीक के जो आपके symptom होते हैं वो देखने को मिलते हैं। ओके, अब हम बात करेंगे सेकेंड वीक के कौन-कौन से symptom आपको देखने को मिलते हैं। अगर आप इसका ट्रीटमेंट नहीं करते हैं तो इसकी सेकेंड फेज स्टार्ट हो जाती है, यानी कि सेकेंड वीक के इसमें symptom आपको देखने को मिल जाते हैं। इसमें क्या होता है कि आपको हाई फीवर तो रहेगा ही रहेगा, उसके अलावा आपको या तो diarrhoea हो जाएगा या आपको constipation बहुत ज़्यादा हो जाएगा। आपका abdominal pain भी होगा इसमें बहुत ज़्यादा, आपका वाटर लॉस हो सकता है, जो आपका वाटर है वो उसमें लॉस हो सकता है, यानी कि आपके बॉडी में वाटर कम हो सकता है। दूसरा, आपका पेट जो होता है वो फैला हुआ हो जाता है, पेट फैल जाता है इसमें, आपका बहुत ज़्यादा कमजोरी weakness हो जाती है। ओके, अब इसका थर्ड फेज़ क्या होती है। थर्ड फेज़ में जो होता है इसके आपकी आंखें जो होती हैं बहुत ज़्यादा थक जाती हैं, यानी कि इतने दिनों से आप इल हैं, यानी कि बीमार हैं, तो आपको बहुत ज़्यादा कमजोरी होगी जिसमें आपकी आंखें बहुत ज़्यादा थकी हुई होंगी, आपका जो बॉडी का जो स्ट्रॉन्गनेस है वो वीक हो जाएगी। तो ये इसमें कुछ symptom देखने को मिलते हैं। फोर्थ में क्या होता है, फोर्थ वीक जो स्टार्ट हो जाता है उसमें आपको क्या देखने को मिलता है, जब आप इसका ट्रीटमेंट करने लगते हैं तो फोर्थ वीक में जो होती है आपके धीरे धीरे फीवर रिड्यूस होना बंद कर देता है, यानी कि रिड्यूस हो जाता है, हल्के हल्के धीरे धीरे आपका जो फीवर होता है वो रिड्यूस हो जाता है। ओके, और इसका आपकी जो सिचुएशन होती है, जो आपके साइन और symptom दिख रहे होते हैं वो आपके धीरे धीरे होना कम हो जाते हैं। तो ये बेसिकली इतना घातक नहीं है, ये बहुत ही कम ऐसा है, लगभग दुनिया में पाँच परसेंट लोग ऐसे होते हैं जो टाइफाइड की वजह से, जिनकी वजह से टाइफाइड की वजह से डेथ हो जाती है। तो ये ज़्यादा रेयर नहीं होता है, इसका ट्रीटमेंट हम कर सकते हैं आसानी से, हॉस्पिटल में इसका ट्रीटमेंट हो जाता है। ओके, तो अब इसका हम बात करेंगे इसके कॉजेज़ के बारे में। इसका मेन कारण क्या होता है बॉडी में साल मतलब टाइफाइड टाइफाइड फीवर होने का मेन कारण क्या होता है। सबसे पहला तो यही होता है कि एस यानी कि साल्मोनेला टाइफी जो बैक्टीरिया होता है वो एंटर आपकी बॉडी में कर जाता है, तो उसकी वजह से होता है। वो एंटर कैसे करता है, या तो आप फीको ओरल रूट से ले रहे हैं, यानी कि जो आप वाटर का इस्तेमाल कर रहे हैं या आप खाने का इस्तेमाल कर रहे हैं किसी तरह के फूड का, तो वो किसी वजह से कंटामिनेटेड वाटर या फूड जब आपकी बॉडी में चला जाता है तो उसकी वजह से ये हो जाता है। अब हम देखेंगे टाइफाइड फीवर की वजह से होने वाली कॉम्प्लिकेशन क्या होते हैं, यानी कि कौन-कौन सी समस्या इसमें देखने को मिल सकती हैं। मोस्ट कॉमनली जो सीरियस कॉम्प्लिकेशन होती है वो होती है इंटेस्टाइनल ब्लीडिंग। ये थर्ड वीक में जो होता है, टाइफाइड फीवर थर्ड वीक में होता है, जब आप इसका ट्रीटमेंट प्रॉपरली नहीं करते हैं तो थर्ड वीक में अंदर क्या होता है कि आपको देखने को मिलता है कि आपके इंटेस्टाइन या जो लार्ज इंटेस्टाइन या स्मॉल इंटेस्टाइन में जो होता है होल हो जाता है और वो ब्लीडिंग करने लगता है। हालांकि ये बहुत रेयर होता है, इतना कॉम्प्लिकेटेड नहीं होता ये केस, बहुत ही लगभग चार से पाँच परसेंट लोगों में वर्ल्ड में ये होता है, ज़्यादा रेयर नहीं होता है, बहुत ही लो होता है ये लगभग पाँच परसेंट लोगों में। तो ये आपकी जो इंटेस्टाइन होती है उसमें होल कर देता है, जिसकी वजह से आपको पेट में बहुत ज़्यादा दर्द होती है, जलन होती है, आपको बार बार वॉमिटिंग होती है, वॉमिटिंग होने लगती है, नोजिया हो जाता है, जिसकी वजह से जो वॉमिटिंग की फीलिंग होती है वो हो जाता है, और आपको बार बार वॉमिटिंग होने की कंडीशन होती है, ब्लड स्ट्रीम का इन्फेक्शन हो जाता है। तो ये समस्याएं इसमें देखने को मिलती हैं। इसके अलावा कौन-कौन सी समस्या देखने को मिलती हैं, आपको मायोकार्डाइटिस हो सकता है, मायोकार्डाइटिस हो सकता है या एंडोकार्डाइटिस हो सकता है, और आपको पेनक्रिया, पेनक्रियो, पेनक्रियाटाइटिस हो सकता है इसमें, और कोलिसिस्टिक हो सकता है, और इसको मेनिंजाइटिस भी ये समस्या आपको देखने को मिल सकती है। तो ये कारण होते हैं कुछ कॉम्प्लिकेशन समस्याएं जो टाइफाइड फीवर में आपको देखने को मिल सकती हैं। ओके, अब बात करते हैं इसके हम टेस्ट की। इसका टेस्ट कौन-कौन से किए जाते हैं। इसका टेस्ट देखें तो टेस्ट में जो होता है आपका ब्लड, यूरिन, स्टूल या बोन मैरो टेस्ट इसमें किया जाता है। ये आपका सैंपल ले लिया जाता है। सैंपल लेने के बाद लेबोरेटरी भेजा जाता है। लेबोरेटरी में इसका टेस्ट किया जाता है। इसमें सबसे पहले कल्चर लगाया जाता है। कल्चर यानी कि आपका ब्लड का या यूरिन का या स्टूल का कल्चर लगाया जाता है और 48 टू 72 आवर के बाद इसका एग्जामिनेशन किया जाता है माइक्रोस्कोप में, और इसमें देखा जाता है कि किस तरह का इसमें बैक्टीरिया यानी कि साल्मोनेला टाइफी बैक्टीरिया प्रेजेंट है या नहीं है, है तो कितना है, कितनी परसेंटेज है बैक्टीरिया की, ये टाइफाइड फीवर कब तक ठीक हो सकता है, तो ये सब टेस्ट इसमें देखे जाते हैं। ओके, तो ये किस तरह से होता है, किस तरह से होता है, क्या-क्या कारण होते हैं, कैसे इसका टेस्ट किया जाता है, तो ये पूरी जानकारी हो गई। अब हम बात करेंगे इसके ट्रीटमेंट के बारे में कि इसका ट्रीटमेंट क्या होता है। इसके ट्रीटमेंट की हम बात करें तो इसमें हम देखेंगे कि इसकी पहले तो वैक्सीन लगाई जाती है, यानी कि वैक्सीन इसलिए लगाई जाती है ताकि आप कंटामिनेटेड या तो पेशेंट के पास जा रहे हैं या आप कंटामिनेटेड फूड इस्तेमाल कर रहे हैं या आपको किसी ऐसी जगह ट्रेवल कर रहे हैं जहां पर ये टाइफाइड फीवर होने के बहुत ज़्यादा कंडीशन होती है, बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं, तो वैक्सीन आपको लगाई जाती है, इससे आप टाइफाइड फीवर से बच सकते हैं। अब इसके ड्रग ऑफ चॉइस कौन सी होती है, फ्लूरोक्विनोलोन्स जो होती है ये एंटीबायोटिक मेडिसिन होती है। ये जो होती है टाइफाइड फीवर में सबसे ज़्यादा ड्रग ऑफ चॉइस मानी जाती है डॉक्टरों की, यानी कि सबसे ज़्यादा चलाई जाती है टाइफाइड फीवर में ये, क्योंकि ये सबसे बेस्ट मानी जाती है। और इसका अगर आप बहुत ज़्यादा पेशेंट अगर बहुत ज़्यादा गंभीर रूप से होता है, बहुत ज़्यादा कंडीशन इसकी ख़राब होती है टाइफाइड फीवर में, तो इसमें हाइड्रोकोर्टिसोन हंड्रेड एम जी का इंजेक्शन आपको दिया जाता है डेली तीन से चार दिन तक ये इंजेक्शन इसमें दिया जाता है। और कुछ इसके साथ एंटीबायोटिक चलती है, जैसे होती है कि पैरासीटामोल, पैरासीटामोल इसमें दी जाती है 500 से 650 एम जी इसकी पैरासीटामोल दी जाती है। दूसरी होती है कुछ एंटीबायोटिक जैसे क्लोरमफेनिकोल 50 से 70 एम जी पर किलोग्राम के हिसाब से 14 से 21 दिन तक इसका मेडिसिन चलता है। दूसरा होता है एमोक्सिसिलिन 75 टू 100 एम जी, इसका 14 डे तक इसका इस्तेमाल किया जाता है। तीसरी होती है एजिथ्रोमाइसिन, एजिथ्रोमाइसिन मेडिसिन होती है जो आठ से दस एम जी, आठ से दस एम जी पर किलोग्राम के हिसाब से सेवन डेज तक दी जाती है। और सिफिक्सिम होती है जो 15 से 20 एम जी पर किलोग्राम के हिसाब से सात से फिफ्टीन देते हैं, यानी कि सेवन टू फिफ्टीन डे तक इसका इस्तेमाल किया जाता है। एक मेडिसिन और, और होती है ट्रेट, होती है वो ट्राईमेथोप्रिन, ट्राईमेथोप्रिन सल्फा मेथाजोन, ये होती है एट से फोर्टीन एम जी पर किलोग्राम के हिसाब से लगभग फोर्टीन डे तक इस्तेमाल इसका किया जाता है। तो ये कुछ एंटीबायोटिक होती हैं जो टाइफाइड फीवर में इस्तेमाल की जाती हैं। ओके, तो ये हो गई पूरी जानकारी किस तरह से टाइफाइड होता है, उसका होने का कारण क्या-क्या होता है, उसके symptom क्या-क्या देखने को मिलते हैं, कौन-कौन सी कॉम्प्लिकेटेड समस्याएं आपको देखने को मिल सकती हैं आपकी बॉडी में, और इसका ट्रीटमेंट किस तरह से होता है। तो ये हमको मेडि-, हमने आपको मेडिसिन जो बताई, आप कोई भी मेडिसिन का इस्तेमाल बिना डॉक्टर की सलाह के ना लें, घर पर ही किसी तरह की मेडिसिन का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि आपको बहुत ज़्यादा साइड इफेक्ट इसके देखने को मिल सकते हैं और आपको बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा, ताकि इसी तरह की नॉलेजेबल वीडियो आपको मिलती रहें। Thank you for watching.